आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की वोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ Download now Hello student, आज का जो question है यहाँ पे बोला है कि For which of the following cases Does the reaction go farthest to the completion की इन में से किस case में आपकी जो reaction है वो सबसे fast जाएगी तो यहाँ पे आपको क्या given है Equilibrium constant given है तो आपको 3 equilibrium constant given है जिन में 1 का value 1 है 1 में k is equal to 10 की power 10 है और 1 में k is equal to आपका यहाँ पे 1 की power यहाँ पे आपको इका given है की power minus 10 यह आपको इस तरीके से given है ठीक है तो अब यहाँ पे आपको पूछा है कि इन में से सबसे fast आपकी reaction कहाँ पे जाएगी ठीक है तो देखो अब अगर मैं generally कोई example लो Suppose मैंने कोई reaction लिया A plus मेरा इसको मैं इस तरीके से लिखती हूँ small a then आपका b constant क्या होता है It is a product of the concentration of product अगर कोई उसका stoichiometric coefficient है तो वो पावर में आता है Similarly यहाँ पे upon में product of the concentration of आपका reactant इस तरीके से and raised to the power there is stoichiometric coefficient तो यह हमारा क्या होता है equilibrium constant अब आप से क्या पूछा है कि reaction किस में fast जाएगी तो यहाँ पे देखो अब जो मेरा के equilibrium है अब reaction fast का मतलब क्या है कि आपका क्या बन रहा होगा product बने जब आपका product बन रहा होगा जादा तभी आप fast बन रहा होगा तो आपका क्या होगा reaction fast होगा जब आपका product की concentration जादा होगी तभी आपकी reaction fast होगी अब product की concentration क्या है यहाँ पे है numerator में, तो जो आपका equilibrium constant है, वो directly किसके proportional है, concentration of product, मैं यहाँ लिख सकती हूँ, concentration of product, मतलब कि आप यह कह सकते हो, कि जिसका equilibrium constant आपका जाधा, वहाँ पे आपकी concentration है, product की, वो जाधा, अब concentration of product जाधा, इसका मतलब आपकी reaction क्या हो रही है, आपकी fast हो रही है, मतलब क complete हो रहे हैं, क्योंकि आपका product बनता जारा है, बनता जारा है, जितना जादा product बने का उत्ता ही जादा, तो आपकी reaction क्या होगी, fast is to the completion, मतलब कि आपकी complete होने की उसमें होगी, तो हमें equilibrium constant क्या बताता है, कि जिसका equilibrium constant जादा है, बहाँ पर आपकी product की concentration जादा है, तो आपकी reaction fast होगी, किसकी तरफ to the completion, मतलब आपकी complete होने वाली होगी, तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ, तो मेरा equilibrium constant सबसे जादा किसका है, इसका, k is equal to 10 की power, आपका 10 है, तो इसका जो k है, वो max है, अगर इसका जो k equilibrium max है, तो इसका मतलब यहाँ पर आपकी जो concentration होगी, product की, वो भी आपकी max होगी, अब जब concentration इसकी max है, तो मतलब की reaction आपकी almost यह ओरी होगी, complete होगी, हमारी क्या होगी, complete होगी, तो हमारा जो answer होगा, वो यह हमारा correct होगा, इस case में आपका reaction farthest to the completion होगा, ओके गाइस, thank you.